नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी को विदित है कि कल 26 अक्टूबर 2021 से आपका द्वितीय मूल्यांकन प्रपत्र शुरू होने जा रहा है, यानी सेकंड टेस्ट शुरू हो रहा है और आप यानी कक्षा एक से बारह तक के सभी के विषयों के लिए ये टेस्ट होगा। इस टेस्ट का आधार क्या होगा, किस प्रकार से होगा, ये आप सभी को मैं बताने वाला हूं। देखो, कक्षा बारह का हिंदी अनिवार्य का हम ये टेस्ट हल करेंगे। अब आप सोचोगे क्या यही टेस्ट आएगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि अब की बार बिट ले लिंक जारी किया गया है, जिसमें smile three zero workbook, worksheet एवं कक्षा शिक्षण के पाठ्यक्रम के आधार पर टेस्ट तैयार किया जाएगा, वो विद्यालय स्तर पर तैयार किया जाएगा। अब बिट लिंक के अंतर जो कुछ भी दिया गया है उसको मैं बता सकता हूं जो आज ही जारी हुआ है। तो प्यारे विद्यार्थियों, वही पैटर्न रहेगा, बीस प्रश्न होंगे, बीसों एब सैदा वाले होंगे और आपको ब्रैकेट में उत्तर डालने हैं और भेजने हैं। हाँ, निर्भर करता है उस विद्यालय पर और विद्यालय के अध्यापकों पर कि वो कहाँ से किस प्रकार से प्रश्न उठाते हैं। तो मैं आपको द्वितीय मूल्यांकन प्रपत्र कक्षा बारह हिंदी अनिवार्य का पूरा पैटर्न आपको समझाता हूं। तो देखिए, पहले आप द्वितीय मूल्यांकन प्रपत्र कक्षा बारह हिंदी अनिवार्य पूर्णांक बीस है, दिनांक डाल दिए। परीक्षार्थियों के लिए सामान्य देते हैं, सभी प्रश्न करने अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। विद्यार्थी सभी प्रश्नों का हल प्रश्न पत्र में ही करके हल प्रश्न पत्र निर्धारित तिथि तक कक्षा अध्यापक या विषय अध्यापक को उपलब्ध करवाएंगे। विद्यार्थी का नाम और विद्यालय का नाम। प्यारे विद्यार्थियों, अपने इस दूसरे टेस्ट को हल करना शुरू करते हैं। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निशान भी दबा दीजिए ताकि अगले वीडियो की सूचना आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर छाए में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, उत्प्रेक्षा, उपमा। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपका है ए, अनुप्रास अलंकार। तो आपको ब्रैकेट के अंदर क्या करना है? ए करना है। प्रश्न नंबर दो, चर मर खुल गए अर रव स्फुटों में से कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, श्लेष, यमक, उत्प्रेक्षा। तो प्यारे विद्यार्थियों, यहां पर भी आपका अनुप्रास अलंकार है। क्या है? अनुप्रास, यानी ए। तो दूसरे के ब्रैकेट में भी आप ए लिख दोगे। प्रश्न नंबर तीन, बड़े न हुजे गुणन बिनु विरुद्ध बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनो गडो न जाए। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? अतिशयोक्ति, प्रतिवस्तुपमा, अर्थांतरन्यास, विरोधाभास। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर है अर्थांतरन्यास, यानी सी। तो आप ब्रैकेट में क्या कर देना? सी।
आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया, प्रश्न नंबर चार, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका सी रूपक अलंकार है, तो ब्रैकेट में लिख दो आपका उत्तर सी। प्रश्न नंबर पांच, कनक कनक ते सो गुनि मादकता अधिकाय, या खाए बोराए जा वा खाए पाए बोराए। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार, यमक अलंकार, अनुप्रास और श्लेष। तो प्यारे विद्यार्थियों बी उत्तर है आपका यमक अलंकार, तो आप ब्रैकेट में कर दोगे बी। प्रश्न नंबर छह, नवल सुंदर श्याम शरीर में कौन सा अलंकार है? उल्लेख, उपमा, रूपक, अतिशयोक्ति। तो प्यारे विद्यार्थियों छठे प्रश्न का उत्तर है ए उल्लेख। क्या है? ए उल्लेख, तो ब्रैकेट में आप कर दोगे ए। प्यारे विद्यार्थियों डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group, Facebook page, Instagram, Twitter, Telegram channel के लिंक दिए गए, जहां पर आप क्लिक करके हमारी सोशल साइट से जुड़ सकते हैं। प्रश्न नंबर सात, दिवसावसान का समय मेघ में आसमान से उतर रही वह संध्या सुंदरी परिसी धीरे धीरे धीरे। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, मानवीकरण या इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका है उपमा अलंकार। कौन सा अलंकार है? उपमा, परिसी, संध्या सुंदरी परिसी, तो आपका उपमा हो गया ए। सातवें का उत्तर हो गया आपका ए। प्रश्न नंबर आठ, तीन बेर खाती थी वह तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, श्लेष, यमक और अन्योक्ति। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका है सी यमक अलंकार, तो आठवें के ब्रैकेट में आप कर दो सी। आगे प्रश्न नंबर नौ, अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? उपमा, उत्प्रेक्षा, अन्योक्ति, अतिशयोक्ति। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका उत्तर होगा सी। कौन सा? सी, अन्योक्ति, अन्योक्ति। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर दस, और प्रश्न नंबर दस क्या है? अति मलिन वृष भानु कुमारी अधोमुख रहित उर्द नहीं चितवत, जो गत हारे थकित जोहारी छूटे चिहुर बदन कुमिहालानो, जो नलिनी हिमकर की मारी। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार, उत्प्रेक्षा, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका डी उपमा अलंकार है। कौन सा? उपमा अलंकार। तो ब्रैकेट में आप लिख दो डी। प्रश्न नंबर ग्यारह, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास इही काल, अली कली ही सो बिंद्यो आगे कौन हवाल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? रूपक, विशेषोक्ति, अन्योक्ति, अतिशयोक्ति। तो प्यारे विद्यार्थियों इस प्रश्न का उत्तर है आपका अन्योक्ति सी, तो आप ब्रैकेट में लिख दो सी। प्रश्न नंबर बारह, कबीरा सोही पीर है जे जाने पर पीर, जे पर पीर न जाने सो काफिर बेपीर। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? यमक, रूपक, पुनरुक्ति और श्लेष अलंकार। तो प्यारे विद्यार्थियों बारहवें में है आपका ए यमक अलंकार। कौन सा है? ए यमक अलंकार। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पर आ गया और प्रश्न नंबर तेरह क्या है? संदेशनी मधुवन कूप भरे में कौन सा अलंकार है? रूपक, वक्रोक्ति, अन्योक्ति, अतिशयोक्ति। तो तेरह का उत्तर है डी अतिशयोक्ति। तो ब्रैकेट में आप लिख दो डी। प्रश्न नंबर चौदह, पट पीत मानव तड़ित रुचि सूची नौमी जनक सुतावर में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक रूपक, उत्प्रेक्षा, उदाहरण। तो प्यारे विद्यार्थियों ये आपका ए है, ए उपमा, तो ब्रैकेट में लिख दो आप ए। प्रश्न नंबर पंद्रह, रहीमन जो गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारे उजियारे लगे बड़े अंधेरो होए। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, यमक, संश्लेष। तो प्यारे विद्यार्थियों आपका ये है डी संश्लेष अलंकार। कौन सा है? डी संश्लेष अलंकार। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है प्रश्न नंबर सोलह। और प्रश्न नंबर सोलह क्या है? ध्वनि मई करके कीरी कंदरा कलित कानन केली निकुंज को। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? छेकानुप्रास, वर्त्यानुप्रास, लाटानुप्रास, यमक अलंकार। तो प्यारे विद्यार्थियों सोलह नंबर प्रश्न का उत्तर है बी वर्त्यानुप्रास। क्या है? बी वर्त्यानुप्रास। तो आप ब्रैकेट में लिख दो बी। प्रश्न नंबर सत्रह, कुंद इंदु सन देह उमा रमन वरुण अमन में कौन सा अलंकार है? श्लेष, उपमा, रूपक या फिर अनुप्रास अलंकार है। तो प्यारे विद्यार्थियों ये है आपका उपमा बी। सत्रह में क्या है? बी, तो ब्रैकेट में आप लिख दो बी। प्रश्न नंबर अठारह, जहां बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए ये कौन सा अलंकार होता है? विरोधाभास, विशेषोक्ति, विभावना या फिर भ्रांतिमान। तो बच्चों वो होता है आपका विभावना, यानी सी होता है। कौन सा होता है? सी, विभावना। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखो प्रश्न नंबर उन्नीस, जहां उपमेय में अनेक उपमानों की शंका होती है यहाँ कौन सा अलंकार होता है? यमक, श्लेष, भ्रांतिमान, संदेह। तो आपका डी होता है संदेश। कौन सा होता है? डी संदेश। बीस, भारत के सम भारत है में कौन सा अलंकार है? भारत के सम भारत में कौन सा अलंकार है? रूपक, अन्वय, उपमा, यमक। तो आपका उत्तर है बी अन्वय। तो ब्रैकेट में कर दोगे बी, नीचे वाले में तो बी है और ऊपर वाले में आपका उत्तर हो गया डी। प्यारे विद्यार्थियों ये बीस प्रश्न आपके इसमें थे टेस्ट में। अब देखो ये टेस्ट हो सकता है आपके लिए आए या न आए, ये बिट्टे लिंक से लिया गया टेस्ट है और अब की बार अध्यापकों पर निर्भर है कि वो कौन से टेस्ट को लेते हैं। बिट ले लिंक जारी किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, यानी हमारे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा बिट ले लिंक बिट ले लिंक जारी किया गया है। अब बिटले लिंक में है क्या? बिटले लिंक के अंदर प्यारे विद्यार्थियों smile three zero workbook worksheet जो आपकी क्विज हुई है, कक्षा शिक्षण, सब कुछ उन्हीं से लिया गया है। प्यारे विद्यार्थियों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निशान भी दबा दीजिए। आपके सभी बिट ले लिंक से टेस्ट बनेंगे, हिंदी के दो, तीन, चार जितने भी बिटले लिंक से बनेंगे वो सभी अपलोड कर दिए जाएंगे। हर विषय के टेस्ट अपलोड कर दिए जाएंगे, आप होम पेज पर जाकर देख सकते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगली क्विज में मिलेंगे, अगले टेस्ट में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।